Hello friends, welcome back to my channel, Life is Easy, मैं आकरिती, मैं यहाँ शेयर करती हूँ अपनी recipes और उससे related easy cooking tips and tricks, तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज मैं coffee की एक और recipe आपके साथ share कर रही हूँ, मैं बना रही हूँ dalgona coffee, ये coffee पीने में वाकई बहुत मज़ेदार लगती है, dalgona coffee बनाना बहुत easy है और इसके सारे ingredients हर घर में आसानी से available रहते हैं dalgona coffee बनाने में hand vister का use करूंगी, coffee बनाने के लिए मैंने एक cup दूद, चीनी, coffee powder और chocolate powder लिया है, chocolate powder optional है, इसी के साथ मैंने एक paper लिया है, इसके उपर heart shape की cutting कर लिया है, coffee को decorate करने के लिए तो चलिए coffee बनाना मैं start करती हूँ, तो सबसे पहले दूद में मैं एक चम्मच चीनी मिला रही हूँ, इस दूद को मैंने उबाल कर room temperature पर ठंडा कर लिया है, दूद में चीनी को mix करने के बाद, अब dalgona coffee बनाने के important process की और आगे बढ़ते हैं dalgona coffee बनाते समय measurement का ध्यान रखना बहुत जरूरी है, तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच लिया है, और इसी चम्मच से मैंने दो चम्मच coffee और दो चम्मच चीनी ली है, एक चम्मच चीनी को मैंने पहले ही दूद में mix कर दिया था, तो कुल मिलाकर तीन चम्मच चीनी लगी है और दो चम्मच coffee powder, और अब चीनी और कॉफी को mix करने के लिए मैंने hot water लिया है, बिल्कुल गर्म पानी यूज़ करना है इसमें, तो मैं यहाँ पर तीन चम्मच गर्म पानी डाल रही हूँ और hand visitor से इसे mix करूँगे, इसे चम्मच से भी mix किया जा सकता है, लेकिन चम्मच से महनत और time जादा लगता है, तो अब मैंने hand visitor से coffee, चीनी और पानी तीनों को फेटना start कर दिया है, धीरे धीरे देखिए मैंने अपनी speed बरहाई है और लगातार इसे mix कर रही हूँ, लगबख एक मिनट के बाद चीनी और coffee पूरी तरीके से mix हो गई है, और coffee का texture भी काफी गाढ़ा होना start हो गया है, मैं इसे लगातार फेट रही हूँ, हाथों में दर्ध होने पर आप 5-7 सेकेंड का break लेकर इसे फिर से फेटना start कर सकते हैं, तो इस mixture को लगबख मैंने 4 मिनट तक लगातार फेटा है, और mixture पहले से बहुत जादा गाढ़ा हो गया है, लेकिन coffee के इस मिश्रन को जब मैं हैंड विस्टर से उपर उठा रही हूँ, तो देखिए ये नीचे की तरफ गिर रही है, तो इसे हमें इतना गाढ़ा करना है कि ये whipped cream की तरह गाढ़ी हो जाए, और जब इसे हम उपर की और उठाएं तो ये नीचे गिरे नहीं, तो इसे अभी तो ये नीचे नहीं गिर रहा है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट मिक्शर तयार हुआ है डैलगोना कॉफी बनाने के लिए, इस मिक्शर को बिल्कुल परफेक्ट बनाने में मुझे 7 मिनट का टाइम लगा है, हाथों की स्पीड पर 1 या 2 मिनट का टाइम आगे पीछे वैरी कर सकता है, तो चलिए अब जल्दी से कॉफी को सर्फ कर लेते हैं, कप में 2 आइस क्यूप्स डालने के बाद मैंने इसमें दूद डाला है, दूद के ऊपर से कॉफी और चीनी के इस मिक्शर को डाल रही हूँ, ये मिक्शर बहुत ही जादा लाइट वेट का है, इसलिए द दूद के ऊपर ये तैर रहा है, तो मजेदार डालगोना कॉफी पीने के लिए रेडी है, इसे आप अपनी इच्छा के अनुसार चॉकलेट पाउडर के साथ डेकुरेट करके इंज्वाए करिए, डालगोना कॉफी की ये रेसिपी पसंद आई है, देन प्लीज लाइक, श शेयर, सब्सक्राइब टू माई चैनल, जल्दी ही मिलती हूँ आपसे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए हल्दी खाईए, खुश रहिए